हलो नमस्कार दर्सको आज की वीडियो में हम बताएंगे कि बे लोग भाग-धङसाली होते हैं जिनकी पत्नियों में ये चार गोड़ होते हैं तो वे कौन से गोड़ें चलिए देखते हैं प्रिये दर्सकों यहां पर है घर अगर रत है तो पत्नी पती पत्नी उसके दोनों पईये हैं अगर एक पईया ठीक से ना चले तो घर नहीं चल पाता हिंदू धरम में इस्त्रियों को देवी माना जाता है सास्त्रों के अनुसार पत्नी को बिसेस महतु दिया जातना चाहिए पत्नी को अरधांगनी योही नहीं कहा जाता इसका अर्थ होता है आधा अंग पत्नी है तो सबसे पहले एक आता है हमारा ग्रै दक्षा ग्रै कारिये में दक्ष बे इस्त्री जो घर के सभी काम जैसे की भोजन बनाना, साप सपाई करना, घर को सजाना, कपड़े बरतन आदी साफ करना, बच्चों की जिम्मेदारी ठीक से निभाना, घर आए अत्तियों का मान सम् करना, कम संसादनों में ही ग्रस्ती चलाना, आदी कारियों में दक्ष होती है, उसे पती का भर पूर प्रे मिलता है और घर भी तरक्की करता है, नमबर दो, प्रिये बदा, तो प्रिये बदा अर्थात वह इस्त्री, जो बहुत मधर बोल सदैब और बड़ों से सहमेत भासा में ही वात करती है, सबकी प्रिये होती है, नमबर तीन, पती प्राणा, अर्थात, पती प्राणा, इस्त्री, जो इस्त्री अपने पती की बातों को शुनती है, और उसका पालन करती है, इसके अलावा, पती के मन को चोट पहुँचाने वाली, कोई वात नहीं करती है, ऐसी इस्त्री के लिए पती कुछ भी करने को तयार रहती है। गुल नम्मर चार पती विर्ता भै इस्त्री जो अपने पती के अलावा किसी अन्पुरुस के वारे में नहीं सोचती धरम गरंतों में ऐसी ही पत्नी को पती विर्ता कहा गया है। गरुण के अनुसार ऐसी पत्नियां पती को वल देती हैं और अन्त में चल कर सुक भोगती हैं। तो प्यारे दर्सको वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्प रही हो तो वीडियो को लाइक सेर तथा चाहिए।